हेलो एविर्बवन कैसे हैं आप सब ऐहोप आप सब ठीक होंगे चू को आज आज भाणा रहे हैं 1kg का केक कइक और ये केक ठोड़ा सथ डीफेरेंट है क्योंकि ये cake चॉक्लेट भी है प्लस स्ट्रॉबेरि भी है इसका मतलब ये multiple flavor में है चॉक्लेट कलर का base chocolate double flavor में cake होने वाल है किस चुम उनने ऐसा ही cake demand किया था तो मैंने base chocolate में ready कर लिया है चॉक्लेट प्रीमिक्स के साथ तो 1 kg के लिए कितना measurement लगता है आप मेरी चैनल पर playlist जाके देख सकते हैं ज़रूर देखिए आप सीखेंगे उससे उसके अलावा क्योंकि strawberry flavor भी उनको चाहिए था तो मैंने जो मिडिल में crush डाला है आइजिंग करते वक्त वो strawberry flavor से उसको crush डाल के strawberry flavor दिया और रही बाद decoration की तो decoration बहुत जादा इसमें खास भी नहीं था बट एहल में इतना सुंदर बनके निकला है केक आपको देखने में भी बहुत मज़ाएगा और लास तक देखिए इस cake को तो देखिए मैंने strawberry crush के साथ बीच में चौको चिप्स भी डाली है तो जब customer इस cake को खाएगा और उसका एक bite लेगा तो क्यों मज़ा आएगा क्योंकि उनको चौकलेट बेस का चौकलेट flavor मूह में आएगा strawberry crush का strawberry flavor मूह में आएगा और जो बीच में चौको चिप्स आएगे guys बहुत मज़ा आने वाला है उसके लावा अब चल रही है आईजिंग और आईजिंग देखने में और करने में तो मज़ा जो है वो आप सब लोग जानते ही है तो आज का जो केक का डिजाइन है ऐसा डिजाइन मैं पहले भी बहुत बार बना चुकी हूँ इसलिए जो customer ने order दिया था मेरी पुरानी डिजाइन को देखके ही वो आया डेकोरेशन करने में पर सिंपल सोबर से डेकोरेशन था तो अब जब customer डिजाइन लेके आता है तो आप उसके साथ आर्ग्यू नहीं कर सकते है तो आपको बनाना ही पड़ता है तो जब कुछ नया आता है डेकोरेशन में बहुत मज़ा आता है और एक जो मेरी आइसिंग जो क्रीम थी उसमें मैंने हलका से चॉकलेट टाल गयी हूँ हलका सा ब्राउनिश क्रीम को अपना कर लिया था और फाइनल लेयर आइसिंग क्रीम मैंने लगा दिया जिसे जो केक एक्चुली में जो मेन कलर हो गया है किक का वो वाइट की जगा लाइट ब्राउन हो गया है क्योंकि ऐसा ही है जैसा मैंने बोला था शुरू में कि चॉकलेट में जो है केक चॉकलेट होने वाला है और अंदर स्ट्रॉबेरी का फ्लेवर आएगा उसके बाद मैंने नाइफ से डिजाइन दे दी और अब इस पे डल रहा है चॉकलेट गनाश तो चॉ और देने आये थी ना कॉस्टॉमर नोंने में बोला था कि उनको चॉकलेट गनाश इतनी जादा नहीं चाहिए इससे लिए मैंने क्या किया सेंटर में तो चॉकलेट गनाश डाल ही दी उसके लावा एक एंड पे मैंने अलग से डिपिंग करी और जो है भागी का पूरा मैं बहुत ज़रूरी होता है क्योंकि जैसा कॉस्टॉमर चाहता है वैसा ही उनको केक बना के नहीं दोगे तो फिर उनको मजा भी नहीं आएगा तो देखिए एक तरफ तो मैंने डिपिंग जो है अपनी पाइपिंग बैंग में जो कनाश ती उसके थूई कर दी दूसरी तरफ जब मैंने नाइफ से चॉकलेट गनाश को स्प्रेड किया तो अटोमेटिकली जो एक्स्टर गनाश थे उस साइट से डिप होके गिरी और डिपिंग अपने बन गई इसके बाद क्या था मैंने इसके बाद स्टार नॉजल से उसमें अपनी विपिंग क्रीम होई जो मैंने ब्राउन कलर की कर ली थी वो मैंने अपने स्टार नॉजल लगा की पाइपिंग बैंग में बर ली और चारो तरफ से केक को स्टार बना दिये बड़े से और उससे कवर कर दिया तो मैंने इक्वली जो है इसमें स्टार नॉजल से स्टार बना दिये इसके बाद क्योंकि चॉकलेट कोईन जब यूस करिएगा क्योंकि यह वाले जो चॉकलेट होती है जिनने पर इस गोल्डव करेंग। ये बहुत ज़्यादा पसंद आती है बच्चों को और क्योंकि बच्चे का बहड़े था तो चॉकलेट देखके तो बच्चों को ऐसी excitement होता है कि जब केक कटेगा उसके बाद ये चॉकलेट किसको मिलेगी किस किसके बाद सारे बच्चों को ये बहुत ज़्यादा क्रेस और excitement हो ज़्यादा की केक तो मिले मिले उसके बाद जो जी चॉकलेट है वो हम सब को मिले उसके बाद मैंने इसमें दे दिया नीचे बादर सेम अपनी ब्राउन कलर की क्रीम से पाइपिंग बैक में भरके देखे कितना प्यारा लग रहा है वही उसमें मैंने स्टार कमेंट करके प्रीज बताएए कैसा लगा लाइक करिए शेर करिए जासे जादर मुझे सपोर्ट करिए थेंक यू